ये कितने के हैं? साबुन कहाँ मिल जाएगा? क्या आपके पास ये एक नंबर बड़े साइज़ में है क्या? क्या इसमें दूसरे रंग भी आते हैं क्या? क्या आप इसे घर तक पहुंचा देंगे? Guys, ये सभी बातें shopping करते वक्त आप करते हैं, लेकिन english में करने में बड़ी प्रॉब्लम आती है क्योंकि समझ नहीं आता कि साइज़ की बात करनी है तो कैसे बोलूं। तो आज मैं लेकर आ गई हूं आपके लिए ऐसे ही कमाल के phrases जो आपकी shopping में आपकी मदद करेंगे। और ये एक ऐसा काम है जो हर कोई करता है, even har din करता है। तो अब से आप ये सारी बातें english में पूछ पाएंगे। तो जब आप shopping करने के लिए जाएँ तो इन सभी सेंटेंसेस को तैयार करके जाएँ ताकि आपकी वहाँ प्रैक्टिस भी हो जाए और आप बहुत ही आराम से सारी बातें बता भी पाएँ, समझा भी पाएँ और सब कुछ english में बोल पाएँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं guys. My name is Kanchan, you are watching me on vidyasaa. The first one is can you help me. सबसे पहले कैन यू हेल्प मी मतलब क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं। तो वहाँ जो भी अटेंडेंट होता है उससे आपको पूछना होता है। कैसे? Excuse me, can you help me, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं? या फिर can you help me, I can not find biscuits. आपको कुछ मिल नहीं रहा है तो आप क्या बोलते हैं? Can you help me, I can not find biscuits. तो वो आपको बताएंगे कि कहाँ पर बिस्किट्स अवेलेबल हैं। दूसरा है I am looking for. I am looking for means मैं ये ढूंढ रही हूँ, तो I am looking for something, यहाँ पे आप उसका यूज़ कर लेंगे। कैसे यूज़ करना है? Excuse me, I am looking for a gown, I am looking for a gown. फिर वो आपको वहाँ ले जाएगा जहाँ पर गाउन्स अवेलेबल होंगे। I am looking for shoes, मैं जूते ढूंढ रही हूँ, कैन यू हेल्प मी। तो पिछला वाला फ्रेज यहाँ पे आप साथ में जोड़ सकते हैं, I am looking for a pair of shoes, can you help me, ठीक है, ऐसे। अगला है how much does this cost. आप चाहें तो उस आइटम का नाम भी लगा सकते हैं, हम एग्जाम्पल्स में देखेंगे, पहले यहाँ समझते हैं how much does this cost और how much does that cost, दोनों में क्या फ़र्क आएगा वो भी देखेंगे। तो देखिए how much does this cost, तो जब आपके हाथ में कोई चीज़ है, जैसे मेरे हाथ में ये है, मैं बोलती हूँ how much does this cost, ये कितने का है, हाथ में है दिस बोल दिया। और अगर मैं उसके साथ उस ऑब्जेक्ट को जोड़ लूँ हाउ मच डज दिस, मान लीजिए आप शर्ट खरीद रहे हैं तो बोलेंगे how much does this shirt cost. तो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ हाथ में हो, अगर आपके पास में है, बगल में, ठीक है, तो वहाँ भी आप उसका यूज़ करेंगे how much does this shirt cost, ठीक। अगर वो चीज़ आपसे दूर है तो आप पॉइंट करते हैं और पॉइंट करके बोलते हैं that, how much does that cost, या फिर उस चीज़ का नाम लेके how much does that shirt cost. Clear? तो ये आपने पूछ लिया। इससे भी एक इजी तरीका है हाउ मच इज़ दिस या हाउ मच इज़ दैट बोलने का, ठीक है। तो वहाँ पे डज दिस कॉस्ट की जगह आप बोल दीजिए हाउ मच इज़ दिस, इसका मतलब ये कितने का है, हाउ मच इज़ दैट वो कितने का है। यहाँ भी आप चाहें तो आइटम का नाम जोड़ सकते हैं, हाउ मच इज़ दिस या फिर how much is this shirt, ठीक। और अगर दूर है हाउ मच इज़ दैट या फिर how much is that shirt over there, ये भी आप ऐड कर सकते हैं वहाँ पर हाथ दिखाते हुए। क्लियर?
Next is how much are these. अब ये समझने की बात है, अगर वो चीज़ जिसके बारे में आप जिसका दाम पूछ रहे हैं, जिसकी कीमत पूछ रहे हैं, वो सिंगुलर है, एक चीज़ है, तो आपने दिस दैट का यूज़ किया। अगर वो एक से ज़्यादा है तो आप दीज और दोज का यूज़ करेंगे, ठीक है। और फिर वो आइटम्स जो होंगे उन्हें। हाउ मच आर दीज, पास में हैं, कई सारे हैं, आपने बोला ये कितने के हैं, या फिर how much are these pants. अब आप बोलेंगे पैंट्स तो एक ही होता है, लेकिन पैंट्स में क्योंकि दो पैर होते हैं, पैंट्स को हमेशा प्लूरल की कैटेगरी में रखते हैं। How much are these pants, ये पैंट्स कितने के हैं। इसी तरीके से जीन्स भी प्लूरल है, उसके साथ आर लगाएंगे, याद रखिएगा। और अगर ये बात आपको पहले नहीं पता थी तो कमेंट सेक्शन में एक बार ये सेंटेंस ज़रूर से लिख दीजिएगा। हाउ मच आर दोज, अब दूर है तो क्या बोलेंगे, how much are those, pants ही हैं बट दूर हैं। How much are those pants over there, over there लगाएं या ना लगाएं बात वही है। अब आते हैं वेयर कैन आई फाइंड और फिर आइटम का नाम, मुझे ये कहाँ मिल सकता है। तो जब भी आप कहीं जाते हैं shopping करने तो पता नहीं होता ना कि हर चीज़ कहाँ रखी है, तो आप पूछ सकते हैं इस तरीके से। बस इसको याद रखिए, वेयर कैन आई फाइंड, फिर आइटम का नाम। Excuse me, where can I find soaps, excuse me, where can I find pants, excuse me, where can I find shirts, इस तरीके से आप पूछ सकते हैं। अगला है डू यू हैव दिस और फिर आइटम का नाम इन अ डिफरेंट कलर। तो आइटम का नाम आप तभी लेंगे जबकि आपको बोलने की ज़रूरत है। अगर हाथ में है तो सिंपली आप बोलेंगे do you have this in a different colour, क्या आपके पास ये अलग कलर में है। तो जब आपको कलर ऑप्शंस चाहिए तो आप ये यूज़ करें। I do not like this shade of green, मुझे ये ग्रीन शेड पसंद नहीं आ रहा। Do you have this in a different colour, क्या आपके पास दूसरे कलर्स में है ये चीज़। Clear. Next is does this come in a different colour, बात वही है, थोड़ा सा अलग तरीके से रखा। तो इट्स रियली नाइस कि आपके पास एक से ज़्यादा phrases हो एक ही चीज़ को बोलने के, ताकि आप हमेशा बदल बदल कर यूज़ करें। Does this scarf come in a different colour, तो स्कार्फ है, उसके लिए मैंने पूछा कि क्या ये स्कार्फ अलग कलर्स में भी अवेलेबल है। This will not match my kameez, ये मेरी कमीज़ से मैच नहीं करेगा। कमीज़ भी english में मिल जाएगा आपको अगर आप डिक्शनरी में चेक करें तो। अब आते हैं I need this in a size, और फिर जो साइज़ आपको चाहिए वो यहाँ पे आप फिल कर देंगे। I need this in a size, ये आपको याद रखना है। I need this in a size this, I need this in a size 4, in a size 5, ठीक। यहाँ देखिए I need this in a size 12 please, I need this in a size 12 please. तो कोई चीज़ आपने दिखाई, उसकी साइज़ आपने मांग ली। These shoes are too large, ये जूते बहुत बड़े हैं। I need these in a size 4, मुझे ये 4 नंबर में चाहिए, 4 साइज के। Clear. Does this come in different sizes, तो वही बात है, आप साइज़ के लिए पूछ लिया कि क्या इनमें अलग अलग साइजेस अवेलेबल हैं, आते हैं।
Does this dress come in different sizes? कई बार होता है कि फुल साइज़ की चीज़ें आती हैं, उसमें अलग-अलग साइजेस नहीं आते हैं, तो आप पूछ सकते हैं ये बात, does this dress come in different sizes, या फिर do this shoes come in children's sizes, मतलब बच्चों के साइज़ में आते हैं ये शूज़। आपको बड़ों का दिखा पसंद आ गया, आपने पूछा बच्चों के साइज़ में आते हैं, कैसे पूछा, do these shoes come in children's sizes. तो क्योंकि शूज़ हैं तो डू लगाया, दीज लगाया, ड्रेस है तो डज लगाया, दिस लगाया। क्लियर? अब आते हैं I do not know my size. ठीक, कई बार होता है कि आपको अपना साइज़ नहीं पता, तो आप इसमें बेझिझक पूछ सकते हैं ये बात बताते हुए I do not know my size, फिर आगे आप बात बोलेंगे। देखिए I want to buy a shirt, मुझे एक शर्ट खरीदनी है, but I do not know my size, ताकि वो आपकी हेल्प करे ये बताने में कि आपको कौन सा साइज़ जाएगा। व्हाट साइज़ आर यू, अगर कोई आपसे पूछ लेता है कि आपकी क्या साइज़ है, जब आप अटेंडेंट के पास जाते हैं, आपने बोला कि I want to buy a shirt, तो वो पूछ सकता है व्हाट साइज़ आर यू, तो आप क्या बोलेंगे, I do not know my size, can you help me, मुझे मेरी साइज़ नहीं पता, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपने जवाब दे दिया। I take a size this in this, ठीक, ये हमने बता दिया कैटेगरी किस चीज़ में और साइज़ यहाँ पे जब आपको साइज़ पता हो। What size do you take, so अगर किसी से ये पूछा जाता है कि आपकी क्या साइज़ है, तो या तो पूछ सकते हैं व्हाट साइज़ आर यू, या फिर what size do you take. तो अगर ऐसे सवाल किया गया तो आप क्या बोलेंगे, I take a size 4 in shoes. ठीक है, शूज़ के बारे में बता रहे हैं, so I take a size 4 in shoes. अगर कपड़े हैं तो आप बोलेंगे I take a size 24 in clothes. तो ये आप चेंज करेंगे, इसकी आदत डाल लीजिए, I take a size then this in this. Clear? अगला है इट्स नॉट माई साइज। जब कोई आपके साइज का नहीं है कोई चीज़, तो आप सिंपली बोले it's not my size, do you have a bigger size, do you have a smaller size. तो इस तरीके से आप बोल सकते हैं this shirt is not my size, do you have a bigger size, do you have a smaller size, ये आप बोल लें। आगे I do not need a bag. अब आपने क्या किया कि चीज़ें खरीद ली, अब आप जब आते हैं बिलिंग काउंटर पे तो बिलिंग हो गई, तो वहाँ पूछा जाता है ना कि do you need a bag, तो आप बोलेंगे I do not need a bag, मुझे बैग नहीं चाहिए। तो कैसे बोल सकते हैं, नो थैंक्स, नहीं धन्यवाद, I do not need a bag, मुझे बैग नहीं चाहिए, I can just carry it, मतलब चीज़ बहुत छोटी सी है तो मैं इसे ले जा सकती हूँ, I do not need a bag. या फिर I do not need a bag, I brought my own with me, मैं मेरा बैग अपने साथ लेकर आई हूँ, I do not need a bag. Clear?
आगे है can I have this delivered. जब आप कोई बड़ा आइटम खरीद लेते हैं, बड़ी चीज़, तो वो आप अपने से घर नहीं ले जा सकते, तो वहाँ आप पूछते हैं क्या आप इसे डिलीवरी इसकी कराते हैं, क्या आप इसे घर पहुँचा सकते हैं, तो आप क्या बोलेंगे, can I have this delivered. ठीक, दिस वार्डरोब इज़ परफेक्ट, ये वार्डरोब परफेक्ट है, can I have this delivered, क्या आप इसे घर पहुँचा सकते हैं। Can I have this delivered next Thursday, आपने दिन बता दिया, क्या आप इसे अगले गुरुवार को पहुंचा सकते हैं। ठीक, इस तरीके से आपने इसका यूज़ किया। अब क्या है, जब चीज़ बड़ी हो, मान लीजिए बहुत बड़ी नहीं है जो कि आपको डिलीवरी कराना पड़े, बट इतना है जो आप उठा नहीं सकते आराम से, तो आप ये यूज़ कीजिए, can someone help me carry this out. तो बाहर आपकी कार खड़ी है, वहाँ तक ले जाने के लिए या फिर वहाँ से बाहर निकालने के लिए आप इसका यूज़ करेंगे, can someone help me carry this out, please भी लगा सकते हैं, can someone help me carry this out please. ठीक, this is too heavy for me, ये मेरे लिए बहुत भारी है, can someone help me carry this out please. So guys, ये phrases आपको कैसे लगे? इतने सारे phrases मैंने आपको दिए जो आप shopping के दौरान यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास और भी सेंटेंसेस हैं, और भी सिचुएशंस आपके समझ में आ रही हैं कि इसको कैसे english में बोला जाए, तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, मैं एक वीडियो उस पर बना दूंगी ज़रूर से, फिर से इकट्ठे करके। तो जितने भी सेंटेंसेस हैं सारे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, मैं वीडियो लेकर ज़रूर से आऊँगी। उसके अलावा अगर अभी तक आपने english कनेक्शन ऐप को इंस्टॉल ना किया हो तो जल्दी से प्ले स्टोर पर जाएं, english कनेक्शन टाइप करें और इंस्टॉल करें ऐप को। वहाँ भी आपके लिए चीज़ें हैं, देखें और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहें। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। ये वीडियो कैसी लगी ये भी लिख के ज़रूर बताइएगा, शेयर ज़रूर करना है सबके साथ, लाइक कर दीजिए अगर वीडियो पसंद आई हो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दें, उसके बाद आने वाले बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशंस मिले और सबसे पहले आप मेरी वीडियो को देख पाएँ। जय हिंद।